नमस्कार, आज मैं फिर से उपस्थित हूं आपकी कक्षा में, जिसमें कि संचार प्रौद्योगिकी, जिसको कि हम Communication Technology के नाम से जानते हैं, आज हम पूरी चर्चा पर चर्चा करेंगे कि संचार प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी क्या है, संचार क्या है, संचार के प्रकार क्या हैं, संचार का आदान प्रदान किस प्रकार से होता है, हम संपूर्ण चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें। दरअसल अगर हम संचार प्रौद्योगिकी की बात करेंगे तो सबसे पहले हमें संचार का जानना आवश्यक हो जाता है कि संचार क्या है। दरअसल अगर हम देखते हैं कि संचार के माध्यम से, तो संचार वह प्रक्रिया है जिसमें दो या अधिक व्यक्तियों के बीच सार्थक प्रतीक के रूप में, चिन्हों के रूप में, संकेतों के रूप में हम क्या करते हैं, आदान प्रदान करने की कोशिश करते हैं। अपने विचारों को, अपने भावनाओं का आदान प्रदान एक दूसरे से करने का प्रयास करते हैं। तो यही क्या है, संचार है। अर्थात संचार हम किसको कहें, दो या दो व्यक्ति, दो या अधिक व्यक्तियों के बीच सार्थक प्रतीकों, चिन्हों, संकेतों का या भावनाओं या विचारों को आदान प्रदान करने की प्रक्रिया है। अब हम जब संचार को जानने जान गए कि संचार ये माध्यम है, तो संचार को जब हम प्रौद्योगिकी अर्थात तकनीक के क्षेत्र में या प्रौद्योगिकी का के सहारे उसको जब हम भेजने का प्रयास करते हैं तो वो संचार प्रौद्योगिकी कहलाता है। अर्थात जब हम संचार का प्रयोग इलेक्ट्रॉनिक या फिर तकनीक या प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में, क्षेत्र विशेष में उसका उपयोग करना चाहते हैं तो वही संचार प्रौद्योगिकी है। जैसे उसमें क्या होता है कि डाटा का होना बेहद आवश्यक होता है, दो माध्यम का, दो संचार माध्यम का होना आवश्यक होता है, दो डिवाइस का, समान डिवाइस का होना या दो समान डिवाइस या विभिन्न डिवाइसों का होना आवश्यक होता है। जैसे मान लीजिए अगर हम किसी को मेल भेज रहे हैं तो मेल भेज रहे हैं तो हम क्या यूज कर रहे हैं, तो संचार तो हो ही रहा है, लेकिन हम क्या तो उसको तकनीकी का यूज कर रहे हैं। अगर हम व्हाट्सएप के माध्यम से किसी को कुछ भेज रहे हैं, चाहे वो ऑडियो हो, वीडियो हो या कुछ अन्य चीज़ें हैं, टेक्स्ट टेक्स्ट हो, तो हम क्या कर रहे हैं, संचार में तकनीक का, प्रौद्योगिकी का यूज करते हैं, तो वही संचार प्रौद्योगिकी है। अब हम अगर देखने का प्रयास करेंगे तो संचार प्रौद्योगिकी के जो तत्व होते हैं, कंपोनेंट्स होते हैं, तो इसके तत्व तत्वों को देखना बेहद आवश्यक होगा, क्योंकि बिना तत्व के सहारे हम इसको नहीं जान पाएंगे। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो इसमें क्या होता है, मैसेज, मैसेज, फिर प्रेषक, फिर माध्यम, फिर रिसीवर, और रिसीवर क्या करता है, प्रतिपुष्टि।
अब हम देखेंगे यहां पर देखिए कि कोई भी चीज हम जब भेजते हैं, कंपोनेंट्स ये हैं कि मैसेज सबसे पहले आता है। अब मैसेज सबसे पहले क्यों आता है? आप कहेंगे कि भैया ये नहीं, मैसेज नहीं आता है, प्रेषक आता है, क्योंकि प्रेषक तो भेजता है नहीं, लेकिन नहीं, मैसेज पहले आता है। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए अगर मैं आपको कोई भी विषय वस्तु आप तक पहुंचा रहा हूं तो उसके पहले मैंने कलेक्ट किया है कि मुझे क्या पढ़ाना है। तो जो क्या पढ़ाना है अर्थात विषय सामग्री, जो कुछ चीज़ें हैं, तत्व जो हैं, अंश विशेष जो हैं, वो मैंने पहले ले लिया है कि मुझे क्या पढ़ाना है, कौन सा टॉपिक पढ़ाना है, कौन सा अंश विशेष पढ़ाना है, किस विषय से पढ़ाना है। तो ये सब सारी चीज़ें हमने क्या बनाया है, आज संचार प्रौद्योगिकी मुझे पढ़ाना है। तो मैंने सबसे पहले क्या किया, इस मैसेज को लिया है, अर्थात मैसेज को पहले मैंने कलेक्ट किया है। जब मैंने मैसेज को, तो वो मैसेज अलग-अलग माध्यम से हो सकता है, वो टेक्स्ट फॉर्म में हो सकता है, वो आपका ऑडियो हो सकता है, वीडियो हो सकता है, मौखिक हो सकता है, अलग-अलग रूपों में हो सकता है मैसेज। तो वो माध्यम बनता है कि वो किस प्रकार का मैसेज है। तो मैसेज हमने सबसे पहले कलेक्ट किया, फिर रिसी हम क्या, प्रेषक, प्रेषक अर्थात सेंडर जिसको हम कहते हैं। तो सेंडर, सेंडर को हम इनकोडर भी बोलते हैं। तो एनकोडर या सेंडर जो होता है, जैसे मैं आप तक मैसेज को पहुंचा रहा हूं, तो सबसे पहले मैंने इस मैसेज को इनकोड किया। तो जब हम मैंने इसको इनकोड किया तो आप तक पहुंचा, पहुंच जो रहा है वो कौन पहुंचा रहा है, मैं पहुंचा रहा हूं आपको। तो मैं जो हूं तो वो प्रेषक हूं। और फिर आता है माध्यम, कि माध्यम कौन सा माध्यम है जिसके माध्यम से आप पहुंचा रहे हैं। एक हो सकता है आप मौखिक सीधे पहुंचा रहे हो, एक हो सकता है कि जैसे मैंने वीडियो के फॉर्म में, तो वीडियो के फॉर्म में आप देख रहे हैं। कुछ ऐसा हो सकता है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से हो सकता है, किसी कोई ऐसा हो सकता है कि जो ईमेल के माध्यम से हो सकता है। तो माध्यम जो होता है वो अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर दो समान डिवाइस है, तो अगर हम डिवाइस के माध्यम से आप मुझे या तो टेलीविज़न पर देख सकते हैं, लैपटॉप पर देख सकते हैं, मोबाइल पर देख सकते हैं, किसी भी अन्य डिवाइस पर देख सकते हैं। तो वो क्या है? वो माध्यम है जिस माध्यम से आप तक वो चीज़ें पहुंच रही हैं, तो वो माध्यम हो गया। फिर आता है आपका रिसीवर। रिसीवर कौन है? जो सेंडर के द्वारा भेजा गया वो आप तक अर्थात रिसीवर तक जब पहुंचा तो उसमें एक चीज सेंडर को देखना बेहद जरूरी होता है कि अगर मान लीजिए कि मैं हिंदी भाषा का प्रयोग कर रहा हूं, तो आप अगर हिंदी भाषा को समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, उसको जान रहे हैं, तो ही हमारा जो मैसेज है वो कामयाब होगा, अन्यथा की स्थिति में कामयाब नहीं होगा। अगर कोई मान लीजिए कि कन्नड़ जान रहा है और कन्नड़ अगर कन्नड़ अगर जान रहा है और वो हिंदी नहीं जान रहा है, तो वो मेरा कुछ कुछ भी संकेत कर पाना या कुछ भी पहुंचाना उसके लिए सार्थक नहीं होगा। तो ये जान ये ज़रूरी होता है कि जो सेंडर जान रहा हो, जो जिस भी भाषा को जान रहा हो, जो जो भी चीज़ें जान रहा हो, उसको उस भाषा में अभिव्यक्त करें। तो खैर, अब सेंडर जो आपका रिसीवर होता है, रिसीवर भी उसी को हम डिकोडर भी कहते हैं। तो जब डिकोडर या रिसीवर होता है, वो आप तक हमारा मैसेज पहुंच रहा है वीडियो के माध्यम से। तो आप तक जब पहुंच रहा है तो आप जो समझने की प्रक्रिया कर रहे हैं वो आप क्या कर रहे हैं, उस उन मैसेज को मेरे द्वारा जो सेंडर के द्वारा जो भेजा गया मैसेज है उसको आप डिकोड कर रहे हैं। तो डिकोड कर रहे हैं, उसके बाद आप प्रतिपुष्टि भेजते हैं कि आपका वीडियो अच्छा लगा, आपका वीडियो अच्छा नहीं लगा, आपका वीडियो ऐसा लगा, आपका वीडियो वैसा लगा। आप जो भी प्रतिपुष्टि करते हैं उसके माध्यम से, तो ये इसमें ये भी होता है, कई बार प्रतिपुष्टि मिलती है, कई बार प्रतिपुष्टि नहीं मिलती है। तो लेकिन माना जाता है कि अगर प्रतिपुष्टि मिलती है या नहीं भी मिलती है, तो यहाँ पर आकर के प्रतिपुष्टि अगर मिल जाती है तो वहाँ पर आ, क्या हो जाता है, ये ये प्रक्रिया जो होती है वो समाप्त हो जाता है। तो कुल मिलाकर के ये आपके तत्व हो जाते हैं, कंपोनेंट्स हो जाते हैं किसके, तो संचार प्रौद्योगिकी, जिसको कि हम Communication Technology कहते हैं, उसके जो कंपोनेंट्स होते हैं। अब हम सीधे आते हैं कि संचार के प्रकार, जो मैंने कहा कि जब व्यक्ति या व्यक्तियों के बीच जो जिस भी सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, माध्यम जो भी हो, खैर, तो इसमें मौखिक संचार होता है। एक एक मौखिक संचार ये होता है कि वर्बल संचार होता है, जो भी कुछ हो तो उसमें हम डायरेक्ट फॉर्म में हम करते हैं, अर्थात आप हमारे सामने हैं और हम आपको जो भी कुछ बताएं वो मौखिक रूप में, जिसमें कि आपका भी होना ज़रूरी है और मेरा भी होना, अर्थात द्विमुखी प्रक्रिया है ये। अर्थात जब भी हम करेंगे तो आमने सामने की प्रक्रिया होगी। अब कहेंगे कि आमने सामने की प्रक्रिया हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। जैसे कि अभी संचार, मान लीजिए कि हम आपको बोल रहे हैं तो आप तक पहुंच रहे हैं, क्योंकि हम आ, मुझे आप देख रहे हैं, भले ही वीडियो फॉर्म में ही देख रहे हैं, लेकिन मुझे आप देख रहे हैं और आप सुन रहे हैं, ये भी एक मौखिक संचार का माध्यम हो सकता है।
फिर लिखित संचार, लिखित संचार वह माध्यम होता है जो कि वो मौखिक फॉर्म में ना हो करके वो लिखित फॉर्म में होता है। जैसे जिसमें कि आपका समाचार पत्र हो सकता है, कोई बुक हो सकता है, कोई पीडीएफ वगैरह हो सकता है। ये सब सारी चीज़ें जो कि आ, मतलब वर्बली ना कह करके उसको लिखित फॉर्म में जब भी उस सूचनाओं को संचार को संचार के माध्यम से उसको पहुंचाया जाता है वो लिखित संचार में आता है। फिर अमौखिक संचार, अमौखिक संचार को ही हम सांकेतिक संचार भी कहते हैं। ये तो ना ही मौखिक होता है ना ही अमौखिक होता है। इसमें क्या होता है, सांकेतिक भाषा में कई बार मान लीजिए कि आप क्लास में हैं और क्लास में शिक्षक गए और आप उनके अभिवादन के लिए आप खड़े हो गए। अब खड़े हो गए, शिक्षक ने कहा, अर्थात आप समझ गए कि वो बैठने के लिए कह रहे हैं। उन्होंने कुछ कहा नहीं, न तो लिखित रूप में न ही मौखिक रूप में, लेकिन उन्होंने सांकेतिक भाषा में आपको बैठने को कहा और आप बैठ भी गए, क्योंकि उनकी सांकेतिक भाषा आप उन, उसको डिकोड कर गए। अर्थात यहां भी आप देखिए, सेंडर द्वारा जो इनकोड वहां पर किया गया, मैसेज दिया गया, उसको आप आपके द्वारा वो डिकोड कर लिया गया, रिसीवर के द्वारा डिकोड कर दिया गया और आप बैठ गए। तो यहां पर उसको हम सांकेतिक या अमौखिक संचार भी कहते हैं। फिर औपचारिक संचार, औपचारिक संचार दरअसल होता क्या है, ये तो थोड़ा सा धीमी गति से चलता रहता है और मुख्य रूप से जो ये फॉर्मल टोटल चीज़ें होती हैं, इसमें नियमों का, सिद्धांतों का, ये सब सारी चीज़ों का पालन करना बेहद ज़रूरी होता है। जैसे कि मान लीजिए कि अगर मुझे एक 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 जो मान लीजिए कि चपरासी है और दूसरा मान लीजिए कि हेडमास्टर है, वहाँ तक पहुँचाने के लिए उसको बहुत सारी सीढ़ियों का सहारा लेना पड़ता है, उसको सारी चीज़ों को फॉर्मली उसको पेश करना पड़ता है, चाहे वो लिखित रूप में करे, मौखिक रूप में करे, जो भी करे, उसको वो क्या करता है, फॉर्मली करता है। जब हम आपसे बात करते हैं तो शिक्षक एक छात्र से क्या करता है, फॉर्मली बात करता है। क्यों? क्योंकि वो औपचारिक रूप से वो संचार दे रहा है, होता है। तो वो जो संचार होता है, संचार का माध्यम होता है, वो फॉर्मल होता है। फिर अनौपचारिक संचार क्या होता है? तो अनौपचारिक इनफॉर्मल कम्युनिकेशन होता क्या है कि जब आ, मतलब कोई भी चीज़ें हम आपस में आ, उसका कोई रिकॉर्ड नहीं होता है, उसका कोई सबूत नहीं होता है। फॉर्मल में सारी चीज़ें लिखित में होती हैं, फिर आपका उसका रिकॉर्ड होता है, सारी चीज़ों को उस, वो साक्ष्य के रूप में पेश किया जा सकता है, उस वो प्रमाण के रूप में पेश किया जा सकता है। लेकिन जो ये अनौपचारिक हैं, अनौपचारिक है, वो आपका सिद्धांतों के रूप में, नियमों के रूप में, फिर साक्ष्यों के रूप में, प्रमाण के रूप में पेश नहीं किया जा सकता है। ये चीज़ें जैसे कि मान लीजिए, जैसे हम और आप, अगर शिक्षक और छात्र का नाता है और हमारी चीज़ें, सारी चीज़ें फॉर्मल हो रही हैं और कई बार होता है कि जो कुछ अत्यधिक जुड़ाव हो जाता है अगर छात्र से, तो वो सारी चीज़ें फिर बाद में धीरे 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 एक मित्र की तरह अगर शिक्षक और छात्र हो गए तो वो छात्र और शिक्षक जो औपचारिक जो कक्षा में वार्ता कर रहे हैं वो तो औपचारिक होगा, लेकिन बाद में जो कैसा दोस्त कैसे हैं, ये कैसे हैं, वो कैसे हैं, इस प्रकार की जो बातें हो जाएंगी वो क्या होगा, वो अनौपचारिक बातें हो जाएंगी, तो वो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन में आता है। फिर आपका आता है अंतर्वैयक्तिक। अंतर्वैयक्तिक को इंटरपर्सनल भी कहते हैं। इंटरपर्सनल या अंतर्वैयक्तिक वह संचार होता है जिसमें हम दूसरों के बारे में बात करते हैं। अर्थात जब हम आपके बारे में कि या दो का होना उसमें बेहद ज़रूरी है, और जब हम दूसरे के बारे में बात करते हैं तो दूसरे के बारे में समझाना, दूसरे के बारे में सोचना, दूसरे के बारे में कुछ कहना, दूसरे के बारे में कुछ जानना, ये सब सारी चीज़ें जब हम दूसरे के बारे में करते हैं तो वो अंतर्वैयक्तिक होता है। लेकिन अंतःवैयक्तिक अर्थात इंट्रापर्सनल क्या होता है, जबकि हम खुद के बारे में सोचते हैं, खुद के बारे में मूल्यांकन करते हैं, खुद के बारे में जानते हैं, खुद के बारे में सपने देखते हैं, खुद के बारे में क्या मनन चिंतन कुछ करते हैं, तो ये सब सारी चीज़ें जो अपने बारे में जब हम करते हैं तो वो क्या होता है, अंतःवैयक्तिक या उसको हम इंट्रापर्सनल के नाम से जानते हैं। फिर आता है आपका लास्ट मास कम्युनिकेशन अर्थात जनसंचार। जनसंचार जो होता है वो बृहद पैमाने पर होता है, वो बृहद पैमाने पर होता है। जैसे कि मान लीजिए कि मास कम्युनिकेशन में जैसे कि मीडिया हो जाता है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो सकता है आपका, जैसे कि टीवी रिपोर्टर क्या होता है तो वो एक व्यक्ति करता है, संचार करता है और अनेकों व्यक्ति, हजारों लाखों करोड़ों व्यक्ति उसको सुनने के लिए रहते हैं, तो वो मास कम्युनिकेशन में आता है। जैसे आप देखेंगे कि अगर एक, एक कोई प्रधानमंत्री आ रहा है और प्रधानमंत्री को सुनने के लिए लाखों व्यक्ति वहाँ पर इकट्ठे इकट्ठा हुआ करते हैं, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि विभिन्न जगह पर टेलीकास्ट उसका हो रहा है, क्योंकि उतने दूर तक पहुंच उसकी नहीं हो सकती है, तो विभिन्न जगह उसका टेलीकास्ट हो रहा है, विभिन्न जगह उसको हॉर्न सेट किया गया है। तो ये सब सारी चीज़ें वो क्या होता है, मास कम्युनिकेशन अर्थात लार्ज लेवल पर जब संचार किया जाता है तो उसको हम मास कम्युनिकेशन के नाम से जानते हैं, जनसंचार के नाम से जानते हैं। तो मुझे लगता है इन चीज़ों को आप बेहतर ढंग से समझे होंगे। इसी प्रकार से पढ़ने के लिए आप Education Prabha यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाले सभी वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।